Hi everyone, welcome back my YouTube channel. आज मैं आपके साथ में व्रत में खाने के लिए दो तरह की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। अक्सर जब भी हम व्रत में होते हैं तो हमें कुछ ना कुछ तीखा, चटपटा और कभी कुछ मीठा खाने का मन करता है। तो आज का वीडियो कुछ ऐसा ही खास होने वाला है। आज के वीडियो में हम बनाएंगे साबूदाना आलू के फिंगर्स और साथ ही में हम टमाटर की तीखी चटपटी चटनी भी बनाएंगे और मीठे में हम बनाने वाले हैं पपीते का हलवा। तो सबसे पहले हम बनाना शुरू करेंगे व्रत में खाने के लिए साबूदाना आलू के फिंगर्स। उसके बाद फिर हम बनाएंगे पपाया हलवा। तो आइए देखते हैं इन साबूदाना आलू फिंगर्स को हम कैसे बनाएंगे। sabudana fingers को बनाने के लिए हमने 200 ग्राम साबूदाना को ओवरनाइट के लिए सोक कर दिया था और साबूदाना फूल करके क्वांटिटी में डबल हो गया है। हमने साबूदाना में जो भी एक्स्ट्रा पानी था उसे छन्नी से छान करके अलग कर दिया है। साबूदाना में बिल्कुल भी एक्स्ट्रा पानी नहीं रहना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और हमने 250 ग्राम आलू को बॉयल करके छिलके उतार करके गरम पर ही अच्छे से मैश कर लिया है। यदि आप चाहें तो इसे ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट भी कर सकते हैं। अब हम आलू में ऐड कर देंगे भिगोए हुए साबूदाना को। sabudana fingers बनाने के लिए आप मोटा वाला या बारीक वाला कोई भी साबूदाना इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे पिसी हुई मूंगफली को। मूंगफली को हमने रोस्ट करके ठंडा किया और इसके छिलके उतार करके हमने इसे मिक्सी में दरदरा पीस लिया है। मूंगफली इसमें बाइंडिंग का काम करेगा। अब हम इसमें ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और साथ ही में वन टीस्पून जीरा डाल देंगे और वन टीस्पून डालेंगे हम इसमें काली मिर्च का पाउडर और वन टीस्पून हम इसमें सेंधा नमक डालेंगे। आप इसमें जो भी चीज़ व्रत में ना खाते हैं उसे आप स्किप कर सकते हैं। हम इसे व्रत में खाने के लिए बना रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पर सेंधा नमक का इस्तेमाल किया है। और वन टीस्पून हम इसमें रेड चिली फ्लेक्स डाल देंगे। अब हम हाथों में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। एक ज़रूरी बात यहाँ पर यह है कि sabudana fingers को बनाने के लिए जब आप आलू को बॉयल करें तो आलू को बहुत ज़्यादा ओवर कुक मत करिएगा, नहीं तो आलू गीले हो जाएंगे और sabudana fingers को बनाने में आपको प्रॉब्लम आएगी। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और साथ ही में अभी तक हमने इसमें तीन बड़े चम्मच मूंगफली पाउडर का इस्तेमाल किया है। यदि हमें आवश्यकता होगी तो हम और मूंगफली पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। और ये मिक्स हमारा तैयार हो चुका है। हमने इसमें तीन बड़े चम्मच और मूंगफली पाउडर का इस्तेमाल किया है। अब हम फिंगर्स को बनाना शुरू करेंगे। sabudana fingers को बनाने के लिए हाथों में हम थोड़ा सा तेल या घी अप्लाई कर लेंगे, इससे मिक्स हमारे हाथों में नहीं चिपकेगा। थोड़ा सा मिक्स लेंगे, इसे दोनों हाथ की हथेलियों के बीच में रख करके इसके हम फिंगर रोल इस तरह से तैयार कर लेंगे।
ये बहुत ही इजी प्रोसेस है। यदि आप चाहें तो अपने बच्चों को भी इस काम में शामिल कर सकते हैं। बच्चों को ये काम करने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। इसी तरह से हम सारे फिंगर्स को तैयार कर लेंगे। हम इन्हें बनाते जाएंगे और इन्हें हम फ्राई करते जाएंगे। और ये लीजिए, हमने कुछ फिंगर्स को बना के तैयार कर लिया है। अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। इन्हें हम बनाते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। इससे हमारा काम भी जल्दी हो जाएगा और टाइम भी बचेगा। sabudana फिंगर्स को फ्राई करने के लिए हमने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। हम इसमें sabudana फिंगर्स को डाल देंगे। आप व्रत में तेल या घी जो भी खाते हो उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं इसे फ्राई करने के लिए। अभी हम इसे बिल्कुल भी नहीं टच करेंगे शुरू में, नहीं तो ये टूट करके बिखर जाएंगे तेल में। जब ये अच्छे से एक साइड से सिक जाएंगे तभी हम इन्हें स्पून की हेल्प से टर्न करेंगे। और हमें इसे बिल्कुल भी मीडियम टू लो फ्लेम पर नहीं फ्राई करना है, हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है। यदि हम इसे धीमी आंच में फ्राई करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा तेल को पी लेंगे और ऑयली हो जाएंगे। sabudana फिंगर्स को हम अलटते पलटते हुए हाई फ्लेम पर गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। और ये लीजिए, साबूदाना में अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। हम इसे तेल से अलग करके टिश्यू पेपर पर रखेंगे ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा तेल हो सोख हो जाए। और सेम प्रोसेस से हम बाकी के भी फिंगर्स को फ्राई कर लेंगे। sabudana फिंगर्स को आप नवरात्रि व्रत के अलावा और किसी भी व्रत में बना के खा सकते हैं। व्रत में कुछ ना कुछ तीखा और चटपटा खाने का मन करता ही है, तो इस नवरात्रि व्रत में आप इन sabudana फिंगर्स को घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब लगते हैं। और ये लीजिए, हमने सारे ही sabudana फिंगर्स को फ्राई कर लिया है। इन्हें भी हम तेल से अलग कर लेंगे। इन्हें हम टिश्यू पेपर पर रखेंगे। अब हम तैयार कर लेंगे व्रत में खाई जाने वाली टमाटो चटनी। टमाटर की तीखी चटपटी चटनी बनाने के लिए व्रत वाली हमने कढ़ाई को रख दिया है गरम होने के लिए। एक चम्मच तेल डाल दिया है और कुछ फ्रेश करी पत्ते डाल दिए हैं। साथ ही में हम इसमें डाल देंगे दो रफली चौके हुए टमाटर और टेस्ट के अकॉर्डिंग दो हरी मिर्च डाल देंगे। इन्हें हम चलाते हुए मिला देंगे। इन्हें हम हाई फ्लेम पर हल्के से सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। हमें टमाटर को बिल्कुल भी गलाना नहीं है, बस हल्के से इन्हें हमें सॉफ्ट करना है पका करके। वन टीस्पून टेस्ट के अकॉर्डिंग सेंधा नमक ऐड कर देंगे। यदि आप इसे नॉर्मल खाने के लिए बना रहे हैं, बिना व्रत में खाने के लिए बना रहे हैं, तो आप इसमें नॉर्मल नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। हम ये चटनी व्रत में खाने के लिए बना रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पर सेंधा नमक का इस्तेमाल किया है। टमाटर हल्के से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडे हो जाएंगे तब हम इसे ग्राइंडिंग जार में डाल करके पीस लेंगे। अब हम बनाना शुरू करेंगे पपीते का यम्मी यम्मी टेस्टी हेल्दी हलवा। तो आइए देखते हैं इस हलवे को आज हम कैसे बनाएंगे।
कच्चे पपीते का हलवा बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक केजी कच्चे पपीते को छील करके, उसे धुल करके और छोटे टुकड़ों में काट करके तैयार कर लिया है। पपीते को आप धुल करके तभी हलवा बनाने के लिए इस्तेमाल करिएगा और पके हुए पपीते का आप इस्तेमाल बिल्कुल भी मत करिएगा हलवा बनाने के लिए। सबसे पहले हम पपीते को बॉयल करेंगे। इसे बॉयल करने के लिए आज हम कुकर का इस्तेमाल करेंगे। यदि आप चाहें तो इसे किसी पतीले या कढ़ाई में भी रख के बॉयल कर सकते हैं, पर कुकर में ये बहुत ही जल्दी से बॉयल हो जाएगा। एक ही सीटी में हम पपीते को कुकर में डाल देंगे और इसमें हम एक गिलास के लगभग पानी डाल देंगे। पानी हमने यहाँ पर नॉर्मल टेम्परेचर पर लिया है। पानी को डालने के बाद हम इसे ढक्कन लगाकर रख देंगे एक सीटी आने तक बॉयल होने के लिए। एक सीटी आने तक हम इसे हाई फ्लेम पर पकाएंगे। उसके बाद हम इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक पकाएंगे। अब इसे हम रख देते हैं एक सीटी आने तक पकने के लिए। और ये कुकर अच्छे से ठंडा हो चुका है, इसकी स्टीम सारी निकल चुकी है। ढक्कन को हटा करके हम चेक कर लेंगे कि पपीता अच्छे से पका है या नहीं। इसे चेक करने के लिए हम एक स्पून की हेल्प लेंगे। स्पून में लेने के बाद जब इसे हम हाथों से मैश करेंगे तो ये अच्छे से अगर मैश हो जाएगा तो पपीता बहुत ही अच्छे से पका हुआ है। यहाँ पपीता अच्छे से गल चुका है। अब ये हलवा बनाने के लिए तैयार है। अब हम हलवा बनाना शुरू करेंगे। हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई को हम गर्म होने देंगे और इसमें हम एक बड़ा चम्मच देसी घी डाल देंगे और घी को अभी हम मेल्ट होने देंगे। घी में बना हुआ हलवा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आता है खाने में। घी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। इसमें हम डाल देंगे बॉयल किए हुए पपीते को। पपीते में जो भी एक्स्ट्रा पानी था उसे हमने छान करके अलग कर दिया है। इसे कढ़ाई में डालने के बाद हम घी के साथ में चलाते हुए पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। हलवे को हमने घी के साथ में अच्छे से भून लिया है। इसमें से अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है। 200 ग्राम शुगर ऐड कर देंगे हलवे को मीठा करने के लिए। चीनी आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग रहेगी। चीनी को भी हलवे के साथ में चलाते हुए अच्छे से मिला लेंगे। जब चीनी मेल्ट होगी तो हलवा एक बार फिर से पतला होगा। हमने चीनी को अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक गिलास फुल क्रीम दूध। दूध हमने यहाँ पर नॉर्मल टेम्परेचर पर लिया है। दूध डालने के बाद इसे भी हम हलवे के साथ में मिला लेंगे। हलवे को हम दूध के साथ में पकाते हुए गाढ़ा कर लेंगे। हलवे को जल्दीबाजी में बिल्कुल भी हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है। इसे हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर और बराबर चलाते हुए पकाना है, तभी हलवा अच्छे से बन के तैयार हो पाएगा और खाने में भी टेस्टी आएगा। और ये हलवा काफ़ी थिक हो गया है, अभी हमें इसे और पकाना है। यदि आप चाहें तो इस हलवे को बिना दूध के भी बना सकते हैं। बिना दूध के भी ये खाने में टेस्टी आएगा। और ये हलवा बहुत ही ज़्यादा थिक हो गया है, तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, काजू और बादाम।
आप अपनी पसंद के इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं और साथ ही में हम इसमें खुशबू के लिए इलायची पाउडर ऐड कर देंगे। इलायची पाउडर से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और हलवे का टेस्ट भी बढ़ जाता है। सारी चीज़ों को चलाते हुए मिला लेंगे और ये हलवा बन के तैयार हो चुका है। अब ये ठंडा होने के बाद और भी गाढ़ा हो जाएगा। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और हलवे को हल्का सा ठंडा कर लेंगे। और ये पपीते का हलवा हल्का सा ठंडा हो चुका है। ठंडा होने के बाद ये काफ़ी थिक हो गया है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। यदि आप इस हलवे को ठंडा करके खाएंगे तो ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आता है। आप इसे गर्म पर भी खा सकते हैं। और ये साबूदाना के फिंगर्स और व्रत वाली टमाटर की चटनी तीनों ही बनके तैयार है खाने के लिए। दोस्तों, यदि आपको इन रेसिपीज़ को बनाने में कोई भी समस्या आए तो आप कमेंट के माध्यम से अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए मेहमान हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करिएगा।
साथ ही दोस्तों, यदि आपको हमारी रेसिपीज ट्राई करने के बाद पसंद आती हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए पास ही में बने बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिएगा। मैं फिर से मिलती हूँ अपनी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.